हेलो बच्चों, एक बार पुनः स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल baal study में। तो बच्चे लोग, आज हम लोग करने वाले कक्षा दसवीं का इतिहास का पहला चैप्टर, जिसका नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद और उदय और विकास। राष्ट्र यूरोप में राष्ट्रवाद, उदय और विकास। इसका हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न करने वाले हैं। अगर इसका अति लघु उत्तरीय प्रश्न नहीं किए हैं तो कोई बात के नहीं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं, आप जाइए वहाँ से आप उसको देख सकते हैं, ठीक ना। चलिए तो हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं जल्द से ही। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने क्या है कि फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने सामूहिक पहचान का भाव बढ़ाने के लिए क्या किया, है ना। सामूहिक पहचान का भाव बढ़ाने के लिए क्या किया था, तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा, फ्रांसीसी क्रांति आरंभ होने के साथ ही क्रांतिकारियों ने राष्ट्रीय और सामूहिक पहचान की भावना जगाने वाले कार्य किए, है ना। कैसा कार्य किया? पहचान बढ़ाने के लिए, पहचान यानी कि सामूहिक पहचान बढ़ाने का काम किया, ठीक ना। प्रीतिभूमि, पितृभूमि और नागरिक जैसे शब्दों द्वारा फ्रांसीसियों में एक सामूहिक भावना और पहचान बढ़ाने का प्रयास किया गया। क्षेत्रीय भाषा के स्थान पर फ्रेंच भाषा, क्षेत्रीय भाषा के आधार पर कौन सा भाषा? फ्रेंच भाषा, फ्रेंच भाषा को प्रोत्साहित किया गया। ये देखिए हो जाएगा पहला का उत्तर, आप लोग लिख लीजिएगा। अगर आप लोगों को समझने में दिक्कत हो रही है, अगर आप समझना चाहते हैं कि इसको हम समझ जाते हैं यानी कि इसका उत्तर अपने खुद ब खुद बना लेते हैं, तो ये भी हमारे पास उपलब्ध है। आपको जो है कोर्स खरीदना पड़ेगा चार सौ निन्यानवे रुपया में। ये कोर्स आप बाई कर लीजिए, इसमें आपको सारा का सारा चीज़ पढ़ाया जाएगा जो कि आप अपने से भी बना सकते हैं, अपने से बना सकते हैं इसका उत्तर, ठीक ना। चार सौ निन्यानवे रुपया मात्र आप पे कीजिए इस नंबर पे। देखिए, या तो पहले आप बात कर लीजिएगा निन्यानवे जीरो तिरपन जीरो चौवालीस चालीस, इस नंबर पे आप फ़ोन पे या पेटीएम कुछ भी करके आप पे करके स्क्रीनशॉट भेज दीजिए, या तो पहले आप इंक्वायरी कर लीजिए इस नंबर पे मैसेज करके, ठीक ना। अब बात कर लीजिए कि कैसे पे करना। अब देखिए इसका फ़ायदा क्या होगा कि अगर आप क्लास को ज्वाइन करते हैं तो आपको पूरे एक साल पढ़ाया जाएगा इसमें, ठीक ना, जब तक आपका 2025 में एग्ज़ाम नहीं हो जाता है। और साथ ही साथ क्रैश कोर्स और फिर हो गया नोट्स, पीडीएफ, सब कुछ जो है आपको फ्री दिया जाएगा। अब यहाँ पे पढ़िएगा ना तो क्या होगा कि यहाँ पे सारा का सारा सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव आप खुद ब खुद बना सकते हैं। यहाँ पे इस तरह से पढ़ाया जाता है। बाकी यहाँ पे हम चैप्टर पढ़ा दिए हैं, इसलिए डायरेक्ट जो है आप क्वेश्चंस बता रहे हैं। अब जो जो बच्चे क्लास हमारा पढ़े हैं थ्योरी वाला, तो वो तो अपने से वही बना देगा, तुरंत समझ जाएगा। इसलिए जो है सिर्फ आंसर यहाँ पे बताते हैं, समझाते नहीं हैं। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रवाद के विकास में नेपोलियन को, नेपोलियन की क्या भूमिका थी, है ना। नेपोलियन की क्या भूमिका थी जो पूछ रहा था, इसका देखिए उत्तर हो जाएगा बाबू कि नेपोलियन बोनापार्ट, यानी कि इसका समय देखिए यहाँ से सत्रह सौ उनासी से सत्रह सौ अठारह सौ इक्कीस तक का था, ने अपने शासनकाल में राष्ट्रवाद के प्रयास के लिए अनेक सुधार संबंधी कार्य किए। जैसे पहला देखिए, नेपोलियन ने विशेषाधिकार तथा आर्थिक असमानता को की दर समानता की स्थापना की, ठीक ना, पहला ये हो गया।
दूसरा देखिए, दूसरा है कि करों में समानता स्थापित की, करों में जो है समानता स्थापित की, ये दूसरा कार्य हो गया। अब देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि वियना कांग्रेस की क्या उपलब्धियाँ हैं। वियना कांग्रेस की उपलब्धियाँ बताना था, इसके जो है प्रमुख उपलब्धियाँ इस प्रकार है। अब देखिए पहला, दूसरा, तीसरा हम लोग ऐसे करके देखते हैं। तो पहला देखिए उपलब्धि क्या है कि फ्रांस द्वारा विजयी प्रदेशों को छीन कर विभिन्न राष्ट्रों में बांटा गया, है ना, छीन कर जो है विभिन्न राष्ट्रों में बांटा गया। उसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि स्पेन को पुनः तानाशाही देश बना दिया गया। अब अगला है देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन, अगला है देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कि हालैंड को स्वतंत्र कर दिया गया। हालैंड जो है उसको क्या कर दिया गया, स्वतंत्र कर दिया गया। ये देखिए हो गया तीसरा। अब अब हम लोग चलते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। आप लोग कॉपी में नोट करके लिख ले जाइए, ठीक है ना, वीडियो को रोक रोक करके आप लोग नोट करते जाइए। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि यूनानी स्वतंत्रता संग्राम के कारणों और परिणामों का उल्लेख करें, है ना। यूनानी स्वतंत्रता संग्राम के कारणों और परिणामों का क्या करना, उल्लेख करना, मतलब कि उसके बारे में हमको बताना है। चलिए इसका उत्तर हो जाएगा 1932 में यूनान को एक स्वतंत्र और संप्रभु संप्रभु राष्ट्र घोषित कर दिया गया। यदि इस प्रक्रिया में गणतंत्र की स्थापना नहीं हो सकी, परंतु एक स्वतंत्र राष्ट्र के उदय ने मेटरनिख की प्रतिक्रियावादी नीति को गहरी ठेस लगाई। ये हो जाएगा चौथा का उत्तर। अब है अगला देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन की इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी की भूमिका पर प्रकाश डालें, है ना। इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी की भूमिका पर क्या डालना है, प्रकाश डालना है उसे। चलिए अब इसका हम लोग उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर हो जाएगा इटली के एकीकरण में गैरीबाल्डी का भी प्रमुख सॉरी भी महत्वपूर्ण योगदान था। गैरीबाल्डी जानता था कि बिना युद्ध के इटली के एकीकरण संभव नहीं था। वो जानता था कि बिना युद्ध किए, यानी कि लातों के भूत बातों से नहीं मानेगा, है ना। उसने सशस्त्र युवकों की एक सेना बनाई जो लाल कुर्ती कहलाए। मतलब कुछ सेना का एक आ, कुछ आदमियों का एक सेना बनाया, यानी समूह बनाया जो कि लाल कुर्ती के नाम से जाना गया था। यहाँ पे ऑब्जेक्टिव भी पूछा जाता है कि लाल कुर्ती का आ, सेना किसने बनाया था, तो याद रखिएगा किसने बनाया था, गैरीबाल्डी हो जाएगा इसका उत्तर। उसने अपने सैनिकों को लेकर इटली के प्रांत सिसिली तथा नेपल्स पर आक्रमण किया आक्रमण किया। और अठारह सौ बासठ में गैरीबाल्डी ने रोम पर आक्रमण की योजना बनाई। काबूर ने जहां अपनी कूटनीति द्वारा कूटनीति द्वारा देखिए यहाँ पे कूटनीति द्वारा कूटनीति द्वारा यहाँ पे लिखा हुआ इटली का एकीकरण संभव कर दिया, उसी प्रकार गैरीबाल्डी ने तलवार द्वारा इसे संभव बनाया संभव बनाया। ये पांचवा का उत्तर हो जाएगा। अब देखिए छठा नंबर क्वेश्चन देखिए। छठा नंबर क्वेश्चन क्या है कि जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कौन सी नीति अपनाई, इसका क्या परिणाम हुआ। इसका उत्तर हो जाएगा जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क के प्रयासों का फल था, बिस्मार्क के प्रयासों का फल था। उसने कूटनीति और रासायनिक शक्ति।
के सहारे जर्मनी का एकीकरण किया, है ना। जर्मनी को एक सूत्र में बांधने के लिए बिस्मार्क ने रक्त और लौह, सॉरी, रक्त और तलवार, रक्त और तलवार की नीति अपनाई। बिस्मार्क के जर्मन एकीकरण के उद्देश्य तीन युद्धों द्वारा पूर्ण हुआ, तीन युद्ध द्वारा जो है पूर्ण हुआ। चलिए अब देख इसको और आगे देखते हैं इसका उत्तर। युद्ध पूर्ण हुआ, ठीक है ना, जो अठारह से 1870 के सात वर्षों के अल्प समय में लड़ लड़ी गई, ठीक है ना। सात वर्षों में तीन युद्ध लड़े गए। जर्मनी के एकीकरण में प्रसा के राजा विलियम प्रथम का प्रभु बहुत बड़ा हाथ रहा, बहुत बड़ा हाथ रहा। चलिए ये हो गया इसका उत्तर। अब इसके बाद देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। अब इसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, तो आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग लघु उत्तरीय ही देखे हैं और दीर्घ उत्तरीय देखना चाहते हैं तो इसका लिंक, इसका लिंक जो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक ना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। और अभी तक अगर आप इस नंबर पे अगर आप संपर्क करना चाहते हैं तो निन्यानवे जीरो तिरपन जीरो चौवालीस चालीस। अगर आपको क्लास ज्वाइन करना है बाबू, अगर आपको आपका टारगेट है कि 400 प्लस करें, ठीक है, 400 प्लस करें अगर आपका टारगेट है तो ज़रूर आप संपर्क करें, चाहे आप क्लास नाइन्थ के हो बच्चे हो या तो टेंथ के बच्चे हो या तो इलेवेंथ के बच्चे हो या तो ट्वेल्थ के बच्चे हो, कोई भी आप हो, अगर आपका सपना है बोर्ड में 400 प्लस करने का तो इस नंबर पे संपर्क करें, ठीक ना। इस नंबर पे जो दिए हुए हैं इस नंबर पे संपर्क करें, आपको क्लास दी जाएगी जो कि एकदम हंड्रेड परसेंट जिससे है कि आप ला सकते हैं नंबर, ठीक ना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक।
Yeah.